बॉलिवुड में इस वक्त कई सितारे हैं जो सफलता के आस्मान पर चमचमा रहे हैं। बॉलिवुड के मंजे हुए कलाकार माने जाते हैं। बॉलिवुड में आने से पहले कियारा बच्चों के एक प्री स्कूल में नौकरी किया करती थी। जहां वो बच्चों को A, B, C, D और 1, 2, 3, 4 सिखाने से लेकर उनके डाइपर्स तक चेंज करती थी। सोनाक्षी सिन्हा इंडस्ट्री के दिगच कलाकार शत्रुगन सिन्हा की लाडली बेटी सोनाक्षी सिन्हा ने फिल्म दबंग से बॉलिवुड में कदम रखा था। लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि आक्टर बने से पहले सोनाक्षी कॉस्ट्यूम डिजाइनर थी। सोनाक्षी ने 2005 में आई फिल्म मेरा दिल लेके देखो के लिए कॉस्ट्यूम्स डिजाइन किये थे। भूमी पेडनेकर दमदार अक्टरिस भूमी पेडनेकर बचपन से ही सक्सेस्फूल अक्टरिस बनने के सपने देखती थी। भूमी ने अपने सपने को पूरा भी किया है लेकिन आक्टिंग के शेत्र में आने से पहले भूमी पेटने कर ये अशुराज प्रोडक्शन्स में कास्टिंग डिरेक्टर शानु शर्मा के अंडर जॉब किया करती थी अभिनेता नवाजुदीन सिद्धिकी ने ये साबित किया है कि अगर टैलेंट है तो बॉलिवुट में आगे बढ़ने से कोई नहीं रोग सकता नवाजुदीन कभी कैमिस्ट शॉप पर नौकरी क्या करते थे बाद में वो दिल्ली आये दिल्ली में उन्होंने डेड़ साल तक चौकिदार की नौकरी की नवाज ने अपने करियर की शुरुआत बॉलिवुट फिल्मों में छोटे छोटे रोल्स करने से की थी आज वो इंडस्ट्री में जाना पहचाना चेहरा है आईश्मान खुराना नेशनल अवार्ड विनर आईशमान खुराना ने अपने करियर की शुरूआत बत और आरजे की थी बॉलिवुड में उन्होंने कदम रखा फिल्म विकी डोनर से आईशमान अक्सर ऐसी फिल्में चुनते हैं जिनका सबजेक्ट हर किसी को हैरान कर जाता है और वो दर्शकों का दिल जीत लेते हैं सनी लियॉन बॉलिवुड में कदम रखने से पहले सनी लियॉन एडिल्ट फिल्म स्टार थी ये तो हर कोई जानता है लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि सनी ने पहली जॉब एक जर्मन बेकरी में की थी इसके बाद उन्होंने एक टेक्स और रिटार्मेंट कंपनी में भी नौकरी की थी खत्रों के खिलाडी कहलाते हैं अक्षे कुमार अमरिट सर से दिल्ली और फिर दिल्ली से फिल्मी नगर या मुंबई का लंबा सफर अक्षे ने तैग किया है बॉलिवुड में एंट्री करने से पहले अक्षे कुमार बैंकॉक में वेटर की जॉब किया करते थे अक्षे ने 1991 में आई फिल्म सोगंस से बॉलिवुड में डेब्यू किया था रनवी सिंग बॉलिवुड के सिंबा रनवीर सिंग इंडस्री के टॉप अक्टर है लेकिन रनवीर ने अपनी पहली नौक री एक एड़िटाइजिंग एजनसी में बत और कॉपी राइटर की थी बाद में उन्होंने यश्राज प्रोडक्शन की फिल्म बैंड बाजा भारात से फिल्मों में कदम रखा और कभी पीछे मुड कर नहीं देखा जॉन अब्राहिम जॉन अब्राहिम ने शोबिस की दुनिया में जेजी वी के गाने सूर्मा से कदम रखा था उनकी पहली फिल्म 2003 में आई फिल्म जेसन थी आज जॉन इंडस्ट्री के टॉप एक्शन स्टार है लेकिन ग्लैमर इंडस्ट्री में कदम रखने से पहले जॉन एक मीडिया और एडविटाइसिंग कंपनी में मीडिया प्लानर की जॉब किया करते थे बीरो रिपोर्ट एट्वेंटीफोर